Falcon the winter soldier का सिर्फ एक एपिसोड बचा है और पांचवें एपिसोड में ना उन्होंने कमाल कर दिया। जो सीक्रेट कैमियो की बात चल रही थी इतने दिनों से कि एक्चुअली में सीक्रेट कैमियो होने कौन वाला है, ये भी हमें बता दी गया इसी एपिसोड के अंदर। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि इस एपिसोड के अंदर क्या क्या हुआ, क्या क्या चीजें मुझे देखने को मिली और ये कहानी अब कहाँ जा रही है। एंड का क्रेडिट सीन अगर आपने मिस कर दिया ना तो वो भी मैं इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। हे गाइस, मैं हूँ Sachin Nigam and let's begin this video. Episode की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि जैसे एपिसोड फोर खत्म हुआ था उसके बाद ही जॉन वॉकर जो है वो उस फ्लैग स्मैशर की हत्या करके और यहाँ पर भागा भागा चला आता है और एक वेयर हाउस के अंदर आ जाता है। वहां पे आने के बाद उसको लमार की याद आती है। वैसे लमार का नाम था लमार यानी ले मार, और उसको उसने मार दिया तो गलत क्या किया। तो यहाँ पर आने के बाद वो एक तरह से ग्रीव कर रहा होता है लमार की डेथ के ऊपर। वहां पर हमारा falcon और बकी आ जाते हैं और falcon उससे कहता है कि जॉन तुम्हें शील्ड मुझे वापस करनी पड़ेगी, और जॉन यहाँ पे कहता है कि नहीं मैं वापस नहीं करूंगा। और यहाँ पर वो पूछता है कि एक्चुअली में तुम लड़ना चाहते हो, और बकी बोलता है हाँ हम लड़ना चाहते हैं। उसके बाद अभी तक की one of the greatest fight मैं कहूंगा पांचवें एपिसोड के हिसाब से, इट वॉज लवली. अगर इतनी अमेजिंग फाइट हमें पांचवें एपिसोड में देखने को मिली है तो छठे एपिसोड में गाइस इससे बढ़िया फाइट होने वाली है। तो मैं बहुत इंप्रेस हुआ इस फाइट को लेकर, जहां पे हमारा बकी सैम दोनों मिलके मार रहे हैं जॉन वॉकर को, और कहीं ना कहीं सिविल वॉर वाली वाइब्स आती है क्योंकि उसके अंदर भी टोनी बेचारा पिट रहा था और falcon और बकी उसको मिलके मार रहे थे। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो हमारा सैम है वो तो अच्छे से लड़ नहीं पा रहा क्योंकि उसके अंदर कोई सुपर सोल्जर सीरम्स नहीं है, लेकिन हमारा बकी और जो हमारा जॉन वॉकर है उन दोनों की फाइट बहुत अच्छे तरीके से हो रही है। फाइट के अंदर नोट करने वाली बात यह है गाइस कि जो हमारा बकी है उसका जो सुपर सोल्जर सीरम है वो जॉन वॉकर के सुपर सोल्जर सीरम के आगे यानी उसकी पावर्स के आगे थोड़ा फीका पड़ रहा है। क्यों कि जो जॉन वॉकर के अंदर जो सीरम है ना वो एक नया और एक इंप्रूव्ड वर्जन है, लेकिन ओरिजिनल सीरम था वो बकी के अंदर ही है। लेकिन फिर भी जो फाइट ये देखने को मिली है हमें, इट वॉज माइंड ब्लोइंग. मतलब मैं इसकी क्या तारीफ करूं, ये पूरा का पूरा फाइट सीक्वेंस देखने को बनता है और आप डेफिनेटली इसको देखना जरूर। इस पूरे फाइट सीक्वेंस में हम देख सकते हैं कि जॉन जो है वो शील्ड को दे नहीं रहा है और बकी और सैम उस शील्ड को लेने में लगे हुए हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इस फाइट के दौरान जो जॉन वॉकर है वो इतना ज्यादा गुस्से में आ जाता है कि जिस तरह से उसने फ्लैग स्मैशर को मारा था उसी तरह से वो बकी और falcon को भी मारने की कोशिश करता है, और एक पॉइंट पे तो वो falcon के ऊपर भी चढ़ जाता है और मेरे को ऐसा लगा था कि कहीं ना कहीं ये हमारी शील्ड का इस्तेमाल करके falcon को ही ना मार दे। और कई बार यहाँ पर जॉन वॉकर बोलता है I am captain America, मतलब इतना ईगो इसके अंदर आ चुका है, वो कैप्टन अमेरिका के मेंटल को किसी और के पास जाता हुआ देख ही नहीं सकता। अब ये जो फाइट है ना ये जॉन वॉकर के लिए पर्सनल हो चुकी है। यहाँ पर बकी और सैम उसको रोकना चाहते हैं ताकि वो किसी और को हट ना कर दे, लेकिन जॉन वॉकर अपने आप के लिए अब लड़ रहा है। उसने सारी की सारी चीजें भुला दी हैं कि मैं किसी और के लिए लड़ रहा हूं, अपने देश की सेवा करने के लिए लड़ रहा हूं, और अब ये जो फाइट है वो पर्सनल हो चुकी है। लमार को मारने के बाद शायद जॉन वॉकर के दिल पे बहुत बड़ा असर हुआ है। फाइट खत्म होने के बाद हम देख सकते हैं कि बकी और सैम को वो शील्ड मिल जाती है और जॉन वॉकर वहीं पे बेचारा पड़ रहा है। इस फाइट के अंदर जो हमारा बकी है और सैम मिलकर हमारे जॉन वॉकर के लेफ्ट हाथ को भी तोड़ देते हैं और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जॉन वॉकर उसी अबेंडन हेयर हाउस के अंदर पड़ा रह जाता है और फाइनली जो शील्ड है वो मिल जाती है इसके राइटफुल सक्सेसर को यानी कि falcon को।
अवेंजर एंडगेम के अंदर हमने देखा था कि किस तरह से हमारे जो स्टीव रॉजर्स थे उसने जो शील्ड का जो राइट था वो दिया था falcon को, लेकिन falcon ने जब वो मना कर दिया था तो कहीं ना कहीं शील्ड की बेइज्जती थी। लेकिन देर आए दुरुस्त है, एंड में falcon को ये बात पता चल जाती है कि ये जो शील्ड है ये मेरे हाथों में ही होनी चाहिए, क्योंकि जो मैं राइटफुल सक्सेसर हूँ सिर्फ और सिर्फ मैं ही हूँ, जो स्टीव रॉजर्स ने मुझे चुना है। और हम इस फाइट के एंड में देख सकते हैं कि फाइनली जो falcon के पास शील्ड आनी चाहिए थी वो अब इसके पास आ चुकी है। Fight sequence was mind blowing, मैं जितना इसके बारे में बोलूंगा ना उतना ही कम है। ये फाइट सीक्वेंस आप देखना जरूर। इसी फाइट के दौरान हम देख सकते हैं कि जो falcon का सूट होता है वो हमारा जॉन वॉकर बिल्कुल खराब कर देता है और यहां तक कि उसके जो पंख है वो बिल्कुल तोड़ ही देता है। ये सीन उसी तरह है जिस तरह से हमारे दूसरे पार्ट में यानी कैप्टन अमेरिका की सेकंड मूवी में winter soldier के अंदर हमने देखा था, जहां पर बकी और सैम जब लड़ रहे होते हैं तो बकी falcon का एक पंख तोड़ के उसको नीचे गिराया जाता है। यहां पर हम देख सकते हैं कि वही एक बंदा जिसके अंदर सुपर सोल्जर सीरम है वो falcon के दोनों पंख तोड़ देता है। इस तरह से वो falcon की जो फ्रीडम है वो ले लेता है और ये दिखाता है कि मैं तुम्हारे से ऊपर हूं, जो कि इस शो की जो रेसिज्म वाली टोन है उसको और भी आगे लेकर आता है। और इस पूरे पूरे एपिसोड में हमें दिखाया गया है कि किस तरह से दुनिया ये समझती है कि जो व्हाइट ब्लॉन्ड लोग हैं, व्हाइट लोग हैं, अमेरिकन लोग हैं, वही सबसे ऊपर है और जितने ब्लैक लोग हैं यानी कलर ऑफ पीपल हैं वो सारे के सारे बैड हैं। इस शो का, इस एपिसोड का मुझे ये थीम बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जॉन वॉकर को हमारी यूएस के सेनेटर बुलाते हैं और जो उपाधि उसको दी गई थी कैप्टन अमेरिका की वो उससे वापस ले ली जाती है। यहाँ पर वॉकर को खड़ा किया जाता है यूएस के सारे के सारे सेनेटर्स के सामने और वहां पर सेनेटर्स ये बोलते हैं कि तुम्हें जो पावर हमने दी थी वो सारी की सारी हम वापस लेते हैं, तुम्हें कैप्टन अमेरिका कहलाने का कोई मतलब नहीं है, तुम्हारे को कोई पेंशन नहीं मिलेगी, यहां तक कि सरकारी कोई भी तुम्हें बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। इस बात से क्लस का जॉन वॉकर वहां से चिल्लाता है और यूएस के जितने सेनेटर्स हैं उनकी बात को इग्नोर करके यहां से चला जाता है। मतलब इतना ईगो, इतना पर्सनली इस चीज ने इस बंदे को ले लिया है। और मैं ये कह रहा हूं कि यार ऑब्वियसली इस कैरेक्टर के लिए मेरी तरफ से बहुत ज्यादा सहानुभूति है और मैं चाहता हूं कि एक्चुअली में इसका रिडम्पशन इसको मिले, लेकिन कहीं ना कहीं इस सीन के अंदर जो जॉन वॉकर के अंदर एटीट्यूड था ना वो पर्सनली कुछ ज्यादा ही हो गया और मुझे वाइट रसल की एक्टिंग यहाँ पे बहुत ही माइंड ब्लोइंग लगी। मतलब really I love this character now. Court room से बाहर निकलने के बाद में हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा वाइट रसल का कैरेक्टर है जॉन वॉकर वो ग्रीव कर रहा है और कहीं ना कहीं सोच रहा है कि ये जो भी हुआ है वो सही नहीं हुआ है। और यहाँ पर एंट्री होती है एक कैरेक्टर की जिसको बहुत टाइम से टीज किया जा रहा था and finally we know what that character is. यहाँ पे हम देख सकते हैं जूलिया लुइस जो कि एक्चुअल में प्ले कर रही है वैलेंटीना एलेग्रा डिफोंटे। अब मैं अगर बात करूं इस कैरेक्टर की तो ये कैरेक्टर बहुत टाइम से टीज किया जा रहा था। काफी लोगों ने बोला कि पांचवें एपिसोड के अंदर एक कैमियो होने वाला है। कैमियो हमें जूलिया लुइस ने दिया, उनका जो कैरेक्टर है उनका नाम है वैलेंटीना एलेग्रा डेफोंटेन। अब मैं इस कैरेक्टर के बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूँ। ओरिजिनली ये पार्ट थी हाइड्रा की, लेकिन थोड़े दिनों बाद में कॉमिक्स के अंदर इसने ज्वाइन कर लिया था शील्ड। यहाँ पर निक फ्यूरी का ट्रस्ट पाकर उसने एक फीमेल जितने भी शील्ड के लीडर थे उनकी टीम बनाकर मिशन करना शुरू कर दिया था। और बेसिकली इस शो के अंदर पूरे पूरे एपिसोड के अंदर जो मेन हाईलाइट थी वो इसी की थी, क्योंकि काफी लोगों ने ये टीज किया था कि हमें फाइनली एक ऐसा कैमियो देखने को मिलेगा जिसका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। तक कि शो के डायरेक्टर ने और शो रनर ने यह भी कहा था कि यहाँ पर जो एक कैरेक्टर हमें देखने को मिलने वाला है ये एक फीमेल कैरेक्टर होने वाली है और फ्यूचर के अंदर हमें मार्वल के बहुत सारे प्रोजेक्ट में हमें देखने को मिलेगी।
अगर आप इसकी प्रोफाइल के बारे में और थोड़ा सर्च करोगे ना, आपको पता चलेगा कि सीक्रेट इन्वेजन में और जहां तक मैं जानता हूं मार्वल की बहुत सारी कॉमिक्स के अंदर जो रिलेटेड थी शील्ड से, उसके अंदर जो हमारी वेलेंटीना लग रहा था उसका बहुत बड़ा रोल था। तो falcon and the winter soldier के आने के बाद अब नई नई प्रोजेक्ट्स के अंदर शायद इनका कैमियो हमें देखने को मिल सकता है। यहाँ पर वो जॉन वॉकर को आकर समझाती है कि मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ मिशन है, अपना कार्ड देती है जिस कार्ड पे कुछ लिखा नहीं होता है और अपने आप को इंट्रोड्यूस करके चली जाती है। और यहाँ पर वो उसको बोलती है मुझे पता है तुम्हारे पास शील्ड नहीं है, अगर तुम्हें कोई बात करनी हो तो मुझे कांटेक्ट करना या फिर मैं तुम्हारे कांटेक्ट में रहूंगी। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि फ्यूचर के अंदर वो कोई ना कोई मिशन तो उसको देने वाली है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है जीआरसी का वो रेफ्यूजी कैंप, जहां पर हमारा काली कैरेक्टर आता है और वहां पर वो आके देखती है कि सारे के सारे जो लोग यहाँ पर रह रहे थे खुशी से, उनको यहाँ से ले जाया जा चुका है, वो भी फोर्सफुली। तो यहाँ पर जो कार्ली है वो अपना फाइनल जो मिशन है उसको अंजाम देने वाली है और अब वो कहती है अपने पार्टनर से कि बहुत हो गया और अब हम वॉर करेंगे और अब हम ऑलरेडी टेररिस्ट बन चुके हैं, तो अब डरना किस बात का है। यहाँ पर जो कार्ली मॉर्गनथॉ का जो कैरेक्टर है ना गाइस, अब थोड़ा सा फाइनली थोड़ा खतरनाक होने वाला है और सिक्स एपिसोड के अंदर ये क्या करने वाली है इसके अंदर हमें पता चल चुका है, यानी फिफ्थ एपिसोड के एंड में। उसके बाद हम देख सकते हैं हमें सकोविया का मेमोरियल दिखाया जाता है और यहाँ पर हम डैनियल ब्रूल का कैरेक्टर यानी कि हमारा बैरन जीमो देख सकते हैं। यहाँ पर ये अपना जो मेमोरियल है उसको देख रहा है जिसकी चर्चा उसने एपिसोड फोर के अंदर की थी। यहाँ पर वो अपना सकोविया को एक तरह से मेमोरियल को देखते देखते वहां पर देखता है कि बकी आ चुका है और वो बोलता है कि मुझे पता है तुम यहाँ पे आओगे जरूर। जीमो यहाँ पे बकी को समझाता है कि मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता हूं, तो तुम जो चाहते हो तुम वो कर सकते हो। बकी यहाँ से गन निकालता है और एक सीन में मुझे ऐसा लग भी रहा था कि शायद बकी कुछ ना कुछ कर देगा। यहाँ पर जीमो तैयार है गोली खाने के लिए, लेकिन बकी जो है वो उसको मारता नहीं है और यहाँ से चला जाता है। हम देखते हैं इस सीन के अंदर हमें डोरा मिलाजे की बहुत सारी मेंबर देखने को मिलती है और वो आकर कहती है कि चलो, यहाँ पर जीमो को वो ले जाने वाली है। जो हमारी आयो है वो बकी को एक्सप्लेन करती है कि जो हमारा जीमो है वो जाएगा सीधा राफ्ट के अंदर, जो हमने सिविल वॉर के अंदर प्रिजन देखी थी ना, उसी प्रिजन के अंदर ये जाने वाला है। और यहाँ पर उसका जो इंचार्ज है वो है थंडरबोल्ट रॉस। अब आप ये बात जानते हो कि जो जीमो है वो थंडरबोल्ट रॉस के पास जाने वाला है और उसका मतलब क्या है कि अब सिक्स एपिसोड या फिर उसके एंड में हमें एक टीम देखने को मिली जिसका नाम है थंडरबोल्ट्स। तो ये होने वाला है, ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। हम देख सकते हैं इस सीन के अंदर डोरा मिलाजे के कैरेक्टर्स हैं आयो, वो बकी से बात करती है और बकी बोलता है कि ठीक है तुम इसको रास्ते के अंदर ले जा सकते हो, लेकिन मुझे एक फेवर चाहिए। और यहाँ पर वो हमारी वकांडा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके सैम के लिए एक नया सूट मांगने वाला है, जो कि सैम इस एपिसोड के एंड में खोलता है और सिक्स एपिसोड की शुरुआत में पहनेगा। उसकी इमेजेस कुछ है वो मैं आपको जरूर दिखाऊंगा। कुछ अगले सीजन में दिखाया जाता है कि सैम जाता है आइजिया ब्रैडली के पास और उससे पूछता है कि तुम कैप्टन अमेरिका क्यों नहीं बने। यहाँ पर रेसिज्म के टोन को बहुत ही अच्छे तरीके से दर्शाया गया है। यहाँ पर आइजिया ब्रैडली उसका एक्सप्लेन करता है कि कोई भी एक समझदार व्यक्ति कभी कैप्टन अमेरिका नहीं बनेगा और कोई भी यूएस का बंदा ये नहीं चाहता कि उसे एक ब्लैक कैप्टन अमेरिका मिले। यहाँ पर यह बताया जाता है कि आइजिया ब्रैडली का जो पास्ट था वो बहुत ही बुरा था और falcon जो है कहीं ना कहीं थोड़ा सा इमोशनल होता है, समझता है इस बात को, क्योंकि ऑब्वियसली वो एक ब्लैक मैन है और इस रियलिटी के अंदर, इस दुनिया के अंदर वो भी सेम चीजें फेस करता है जो कि आइजिया ब्रैडली ने तीस साल पहले की थी। बल्कि आज की डेट में जो रेसिज्म है बहुत कम हो चुका है, लेकिन तीस साल पहले तो बहुत ज्यादा था। यहाँ पर जो इंटरेक्शन है दोनों का वो काफी ज्यादा माइंड ब्लोइंग है और हमें आइजिया ब्रैडली दोबारा से देखने को मिलते हैं और अब वो सबको समझाते हैं falcon को कि एक्चुअली में हुआ क्या था, पूरी पूरी कहानी उसको समझाते हैं।
उसके बाद हम देखते हैं आइजा ब्रैडली से बात करने के बाद में falcon अपनी सिस्टर को फोन करता है, उसको बोलता है मैं घर आ रहा हूँ। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा था कि falcon जो है अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को छोड़ देगा, लेकिन घर पर आने के बाद वो अपनी फैमिली से कनेक्ट करता है और वो फैसला लेता है बोट को बेचने का, क्योंकि इसकी बहन ने बहुत पहले कहा था कि ये बोट हमें बेच देनी चाहिए, इससे थोड़ा पैसा हमारे पास आएगा तो हम उस पैसे का इस्तेमाल अपने घर के अंदर कर सकते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि falcon का जो बैक स्टोरी है उसको बिल्कुल स्ट्रेटन आउट कर दिया गया है और यहाँ पर उसकी फैमिली के साथ का रिलेशन है वो बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाया गया है। कुछ सीन के अंदर हम देख सकते हैं falcon की फैमिली साथ साथ उसकी जो कम्युनिटी है उसके लोग दिखाए जाते हैं जहां पर वो अपनी कम्युनिटी से जुड़ रहा है और काफी ज्यादा हैप्पी है। उसी सीन के अंदर आता है हमारा बकी और बकी आकर कहता है कि लो तुम्हारे लिए मैं नया सूट लेकर आया हूं और उनकी फ्रेंडशिप जो है वो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाती है। सूट ऑब्वियसली ये वकांडन टेक्नोलॉजी का है और काफी ज्यादा अमेजिंग के सीन्स हैं। हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि ये सीन फालतू में डाले गए हैं, इसको कट किया जा सकता था, थोड़े एक्शन सीन क्योंकि पांचवा एपिसोड है दिखाए जा सकते थे, बट कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। उसके बाद बकी उसको बोलता है सैम को कि मैं यहाँ से जाने वाला हूँ, तो सैम इंसिस्ट करता है कि तुम मेरे साथ ही रुक जाओ। और कुछ सीन्स के अंदर में दिखाया जाता है कि उनकी जो दोस्ती है ना वो काफी अच्छी है। यहाँ पे कुछ अगले सीन में दिखाया जाता है जॉन वॉकर जो कि लमार के पेरेंट्स को विजिट करने जाता है और यहाँ पे कहीं ना कहीं उसके मन में अभी भी जो गुस्सा है वो दिखाई हमें देता है। साथ साथ लमार के जो पेरेंट्स है वो भी ये चाहते हैं कि जो जिसने भी लमार को मारा है उसको पूरी पूरी जस्टिस मिले। और जॉन वॉकर यहाँ पर बैठा होता है, जो लमार की माँ है वो उसको हक करती है और हम देख सकते हैं काफी ज्यादा इमोशनल सीन है। एक साइड गाइस वो है जहां पर लमार सही था और जॉन वॉकर सही है, और एक साइड वो है जहां पर हमारा falcon and the winter soldier यानी सैम एंड बकी सही है। और मैं कहूंगा इसके अंदर काली मॉर्गनथॉ का जो साइड है वो भी कहीं ना कहीं सही है। तो ये जो शो है ये आपके दिमाग को मल्टीपल लेवल्स पे चैलेंज करता है और आपसे एक साइड चूज करवाता है और आपको चूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि या तो आप किसी और की साइड हो सकते हो, या बकी या सैम की साइड हो सकते हो, या जॉन वॉकर की साइड हो सकते हो। इसके अलावा आपके पास कोई चांस ही नहीं है। और ये बात मुझे इस एपिसोड की और इस शो की काफी ज्यादा अच्छी लगती है। उसके बाद कुछ सीन्स में हमें दिखाया जाता है कि बकी और सैम मिलकर बोट को फिक्स कर रहे हैं और जैसे ही बोट को जो है वो बेचने वाला होता है हमारा falcon, उसकी बहन आकर बोलती है कि नहीं हम बोट नहीं बेचेंगे, और falcon यहाँ पे बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। ऑब्वियसली जो बोट है वो उसकी माँ और बाप की आखिरी अमानत है और वो चाहता नहीं वो फोर्ट बेचे, लेकिन ये सीन मुझे काफी अच्छा लगा। और अगले सीन में हम देख सकते हैं कि बकी सैम अब उस घर के बाहर खड़े होते हैं और यहाँ पर जो सैम है इस बात को एक्सेप्ट कर लेता है कि अब मुझे falcon जो है छोड़ना पड़ेगा और कैप्टन अमेरिका बनना पड़ेगा। और हम देख सकते हैं कि बकी जो है उसको थोड़ा सा प्रेप टॉक देता है, उसको समझाता है और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को बताता है। दोनों जो है शील्ड को टॉस कर रहे हैं और ये सीन मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था गाइस कि इस सीन के बाद ना अब falcon पूरी अपनी जिम्मेदारी को लेने वाला है और एक्चुअली में ऐसा ही हुआ। हम देख सकते हैं यहाँ पर जो बकी है वो बोलता है सैम को कि कोई भी दिक्कत हो तो मुझे फोन कर लेना, मैं आ जाऊंगा और अपनी प्रैक्टिस करते रहो। और उसके बाद हमें falcon की मोन्टाज दिखाई जाती है जिसमें वो पूरे अच्छे तरीके से तैयारी कर रहा है कैप्टन अमेरिका बनने की। मोन्टाज इतनी अच्छी है, इतनी ज्यादा अच्छी मुझे लगी और इतनी ज्यादा एक तरह से कह सकते हैं प्रोग्रेसिव है, जहां पे falcon पसीने छूट रहे हैं उसके, वो अपनी शील्ड का इस्तेमाल करके पूरी पूरी ट्रेनिंग कर रहा है क्योंकि अब ये बात जानता है कि कैप्टन अमेरिका उसे बनना चाहिए। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं गाइस ऐसा भी लगता है अभी कि शायद falcon को यहाँ पर सुपर सोल्जर सीरम ले लेना चाहिए। पता नहीं इसके मन में शायद सुपर सोल्जर सीरम लेने का बात आई नहीं है, कुछ भी हो सकता है, बट वो शील्ड का इस्तेमाल करके पूरी पूरी प्रैक्टिस कर रहा है। Now he has finally become Captain America.
So guys welcome your new Captain America Mister Falcon, welcome to the MCU. उसके बाद हम देख सकते हैं कि कार्ली एक पार्क के अंदर बैठी होती है, जहां पर आता है हमारा बैटरॉक द लीपर यानी कि जॉर्ज, और वो आकर कुछ ना कुछ वेपन्स उसको देता है। यहाँ पर कार्ली कहती है अपने पार्टनर से कि अब हमें फाइट करनी है, तो यहाँ पर उसका पार्टनर बोलता है कि तुम टेररिस्ट के साथ ज्वाइन हो रही हो। तो कार्ली यहाँ पे एक्सप्लेन करती है कि टेररिस्ट के ज्वाइन नहीं हो रही, अब हम टेररिस्ट खुद ही बन चुके हैं और यहाँ पर उसका जो प्लान है वो अब पूरा करने वाली है और जितने भी फ्लैग स्मैशर्स को साथ देने वाले लोग हैं यहाँ पर उन सबको एक्टिवेट कर लेती है और उनको अपने पास बुलाती है। यहाँ पर कार्ली का प्लान क्या है guys, we have no idea, लेकिन यहाँ पर बैटरॉक सिर्फ ये कहता है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो बस falcon को मारना है। और यहाँ पर टॉरिस जो है वो falcon को फोन करके समझाता है कि एक बंदा न्यूयॉर्क के अंदर एक्टिव है फ्लैग स्मैशर्स के ग्रुप का, न्यूयॉर्क के अंदर एक डिपार्टमेंट में जहां पर सारे के सारे सेनेटर्स की मीटिंग हो रही होती है, वहां पर एक बंदा हमारे को देखने को मिलता है जो कि एक्चुअल में फ्लैग स्मैशर्स का मेंबर है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं लाइट वाइट चली जाती है, falcon अपना सूट खोलता है, तैयार हो जाता है कि अब सिक्स एपिसोड में उसको पूरा पूरा कैप्टन अमेरिका बनना पड़ेगा विद न्यू सूट, और वो तैयार है अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करने के लिए। यहाँ पे हो जाता है पूरा पूरा एपिसोड खत्म, लेकिन क्रेडिट्स के बाद में आपको देखना है इसका पोस्ट क्रेडिट सीन, जहां पर हम देख सकते हैं कि जॉन वॉकर तैयार है लमार की फोटो के साथ में और वो बना रहा है अपने लिए एक नई शील्ड। यहां पर हम देख सकते हैं वो अपने आर्मी का जो बैच है उसको उस पर लगाता है और साथ साथ शील्ड को बनाता है लोहे से आई थिंक, बट ये वायरियम के आगे टिके ही कैसे, वी हैव नो आइडिया। और यहाँ पे हम देख सकते हैं वो शील्ड को दे रहा है सेम कैप्टन अमेरिका वाला कलर, और यहाँ पे अब वो कैप्टन अमेरिका तो नहीं है और अब वो बन जाएगा हमारा यूएस एजेंट। और इसकी भी फोटो लीक हुई थी, वो मैं आपको दिखा देता हूं। तो गाइस ये था falcon द winter soldier का episode 5, and I am truly saying this was a marvellous episode. इसका fight sequence, the story, racism वाला पॉइंट सब मुझे बहुत अच्छा लगा। छठा एपिसोड एक हफ्ता सिर्फ बचा है, I can not wait and I can not wait to watch it, really I loved it. Thank you so much for watching this video guys. इतनी बड़ी वीडियो देखी है ना तो लाइक कर देना, comment कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ में। Thank you so much again. मैं हूं Sachin NIgam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.